हलो एवरिवन, CBSE Board Candidates, both Class 10 and Class 12 मेरे पैरे दोस्तों एक्जाम तो नजदीक मत कहिए, बहुत ही नजदीक है और ऐसे में मेरे पैरे दोस्तों आप लोगों की तैयारी मेरी पूरी भरोसा है आप लोगों पर उम्मीद है कि जोरो सोरो से चल रही होगी एक्जाम पूस्पोन्मेंट को लेकर बात है बहुत सारे बच्चे को मैंने देखा भया एक्जाम क्या पूस्पोन होगा क्या हमारी डेटशित जो है लेट आने वाली है एक्जाम दीले होने वाला है तो मेरे लिए मैं आप लोगों के date sheet पर बात करने वाला हूँ और exam postponement को लेकर बात करने वाला हूँ अब वो time आ गया है हम लोगों को active रहने के लिए वो वक्त आ चुका है एक दुसरी का coordination के लिए और आप लोगों को जोरो सोरोश मेहनत बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा अब आते हैं date sheet को लेकर की भाया हमारा date sheet क्यों नहीं आ रहा है हमारी preparation में एक एहम role निवाता है date sheet क्योंकि date sheet के according पढ़ाई करने में हमारे लिए आसान हो जाती है हम planning कर पाते हैं आप absolutely correct है पिछले साल की बात करें तो date sheet आया था December 29 तारीक को मतलब अगले महिने के 29 तारीक को उनका date sheet आया था अब उसके आने के पीछे का reason अभी आपका practical exams चल रहा है पुस्पॉर्मेंट पर भी आने वाले हैं अभी आपका प्रैक्टिकल्स चल रहे हैं इसके बाद प्रैक्टिकल्स चलने वाले हैं बट प्रैक्टिकल्स जैसे ही खतम होगा आप लोगों का date sheet जो है और कितने gap मिलने वाले प्रैक्टिकल्स खतम होगा इन बीटूइंग जब आप अपने प्री बोर्ट्स देंगे या दे रहे होंगे तभी आपको date sheet मिलेगा मतलब दिसंबर की end में ही आपको date sheet देखने को मिलेगा रही बात exam पुस्पॉन होगा क्या तो देखो CBAC ने एक बार बता दिया 15 फरवरी से लेकर अप्रिल के 10 अरिक तक आपका exam चलेगा तो उसी बीच में चलेगा no more changes, कोई changes नहीं होगा हाँ exam postponement को हटाओ लेकिन exam gapping के बारे में हम जरूर आप से बात कर सकते हैं या exam gap के बारे में आप जरूर discuss कर सकते हैं कि कि कितना आपक करके postpone करके क्या फाइदा होगा आप बताओ इसमें आपका नुक्सान है जितना लेट होगा उतना mentally stressed हो जाओगे tension होगा कब exam खतम होगा and all तो 5 दिन के exam में आपको maximum 5 days का और 8 days का आपको gap मिलेगा ही मिलेगा क्यूंकि 56 days का exam चलेगा तो 5 subject है तो उतना cover up करने के लिए बच साल ऐसा देती है हाला कि Hindi और English subject के लिए वह बहुत ज्यादा extend कर देते हैं पर उनका motive क्या होता है मालो आपको match के लिए सिर्फ 4 और 3 दिन आपको मिलेगा और English के लिए आपको 11 दिन मिलेगा पर date sheet भी देखना उसी sequence पर रखा जाता है मालो आज इंगलिस है ना और 3 दिन ब complete कर ले और अपने maths में focus रहें आप English पढ़ने के साथ-साथ maths पर भी focus कर सकते हैं थोड़ी बहुत practice कर सकते हैं और बाकी जो तीन दिन है उसमें आप revision कर सकते हैं मैंने आप लोगों के लिए हर वो कोसिस की है questions कहां से आते हैं वो अगयरा वगयरा मतलब सारी strategies में आपको बत इसा होगा वैसा होगा मन में कई तरीके के सवाल होंगे बट आपको बताओ सब कुछ आसान और easy होने वाला है जैसा आप सोचेंगे वैसा कुछ नहीं है बहुत आसान बहुत ही exam friendly होता है प्री बोट होती है यह एक logical बात है अलाकि हम आपको एक एक करके हर एक चीज पर डे अप्डेट करते रहेंगे तो हमारे साथ जरूर जुड़िये जोड़कर रहिए सब्सक्राइब करिए हमारे साथ जुड़िये भार एक अपडेट आपको देंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक आप अपना ख्याल रखिए थेंक्यू सो मच